Hello friends, welcome to Knowledge Hub. सफ़ेद बालों को काला करने के आयुर्वेदिक और नेचुरल नुस्खे। बाल काले करना। एक चम्मच चाय को एक कप पानी में डालकर उबालें। अच्छी तरह उबलने पर इसे छान लें। इसमें दो चम्मच पिसा हुआ आंवला, चार चम्मच पीसी हुई मेहंदी, आधा चम्मच कॉफ़ी सब डालकर मिला लें। फिर इसे बालों पर लेप करें। एक घंटे बाद सिर धोएं। बाल काले रहेंगे तथा सफ़ेद बाल भी काले सोने जैसे दिखने लगेंगे। यह प्रयोग सप्ताह में एक या दो बार अवश्य करें। बाल काले करने के लिए दही से सिर धोने से बाल मुलायम और सुंदर होते हैं। एक कप दही में पीसी हुई दस काली मिर्च मिलाकर सिर धोने से सफाई अच्छी होती है। बाल मुलायम एवं काले रहते हैं तथा बाल गिरना बंद हो जाते हैं। सप्ताह में एक बार कम से कम इस तरह बाल अवश्य धोएं, इससे बाल काले रहेंगे। बाल काले करने के लिए एक नींबू का रस, दो चम्मच पानी, चार चम्मच पीसा हुआ आंवला मिला लें। यदि पेस्ट नहीं बने तो पानी और मिला लें। इसे एक घंटा भीगने दें, फिर सिर पर लेप करें। एक घंटे बाद सिर धोएं। साबुन शैम्पू धोते समय न लगाएं। धोते समय पानी आंखों में न जाए, इसका पूरा ध्यान रखें। यह प्रयोग हफ्ते में एक दिन अवश्य करें, इससे बाल काले हो जाएंगे। जिनके बाल सफ़ेद हो गए हों, बाल झड़ते हों, गंजापन हो, यदि वह नित्य तिल खाने लगे तो उनके बाल लंबे, मुलायम और काले हो जाएंगे। बाल काले करने के लिए दो किलो दूध उबालकर उसमें सौ ग्राम नील मिलाकर दही जमाएं। फिर इसे बिलोकर घी निकालकर लोहे के इमाम दस्ते में लोहे की मूसली से इतना रगड़ें कि सारा घी काला हो जाए। फिर इस घी को बालों पर लगाने से बाल काले हो जाते हैं। Okay friends, thanks for watching this video.